नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि eldeflox oz tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, eldeflox oz tablet को कैसे लेना चाहिए और eldeflox oz tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि eldeflox oz tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। eldeflox oz एक ब्रांड नेम है। eldeflox oz tablet के अंदर दो एंटीबायोटिक दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। eldeflox oz tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ऑर्निडाजोल 500 mg और ओफ्लोक्सासिन 200 mg होता है। eldeflox oz tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन और पैरासिटिक इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। eldeflox oz tablet का उपयोग मुख्य रूप से पेट की आंतों में इन्फेक्शन होने पर और डायरिया होने पर यानी दस्त होने पर eldeflox oz tablet का उपयोग किया जाता है। eldeflox oz tablet पेट के इन्फेक्शन को खत्म करके डायरिया की समस्या को ठीक करती है। इसके अलावा फेफड़ों में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, महिलाओं की वजाइना में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर eldeflox oz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर eldeflox oz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर eldeflox oz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर eldeflox oz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में eldeflox oz tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में eldeflox oz tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, चक्कर आना, भूख कम लगना, मुंह का स्वाद खराब होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्द होना, सिरदर्द होना और दस्त होना आदि side effects eldeflox oz tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि eldeflox oz tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। eldeflox oz tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर eldeflox oz tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। eldeflox oz tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि eldeflox oz tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। डायबिटीज होने पर eldeflox oz tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, क्योंकि eldeflox oz tablet blood sugar के लेवल को कम कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में eldeflox oz tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। eldeflox oz tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने eldeflox oz tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक eldeflox oz tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और eldeflox oz tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको eldeflox oz tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए eldeflox oz tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि eldeflox oz tablet स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को eldeflox oz tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका eldeflox oz tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।